येशुआ का ग्रंथ अध्याय नौ और दस। यार्दन के इस पार पहाड़ी प्रांत में और लेबनान तक महासमुद्र के पूरे तट पर निचले प्रदेश में रहने वाले सब राजाओं ने, जो हित्ती, अमोरी, कानानी, परिज्जी, हिवी और यबूसी थे, इस्राएलियों की विजय के विषय में सुना और वे यीशु और इस्राएल से युद्ध करने के लिए एकत्रित हुए। जब गिबोन के निवासियों ने वह सब सुना जो यीशुआ ने यरीहो और ऐ के साथ किया था, तो उन्होंने छल कपट करने का निश्चय किया। उन्होंने कुछ प्रतिनिधियों को भेजा जिनके गधों पर भोजन के पुराने बोरे और अंगूरी की मरम्मत की हुई मशकें लदी थी। उन्होंने अपने पैरों में पैबंद लगे जूते और शरीर पर फटे पुराने कपड़े पहन लिए। उनके रसद की रोटियाँ सूखी और फुफुकदार थी। वे इस दशा में गिलगाल के शिविर में यीशुआ के पास आए। वे उससे और इस्राएली लोगों से कहने लगे, हम दूर देश से आ रहे हैं, इसलिए हमारे साथ संधि कीजिए। लेकिन इस्राएलियों ने उन हिवियों को उत्तर दिया, संभव है तुम्हारा निवास स्थान हमारे आसपास ही कहीं हो, तो हम तुम्हारे साथ कैसे संधि कर सकते हैं? किंतु जब उन्होंने यीशुआ से कहा, हम आपके दास हैं, तो यीशुआ ने उनसे पूछा, सच बताओ, तुम कौन हो और कहाँ से आए हो? उन्होंने उसे उत्तर दिया, हम आपके दास प्रभु आपके ईश्वर का नाम सुनकर एक सुंदर देश से आए हैं। हमने उसके विषय में और मिस्र में उसके किए सब कार्यों के विषय में सुना है। हमने यह भी सुना है कि उसने हेशबोन के राजा सीहोन और अश्तारोत में रहने वाले बाशान के राजा ओग, यार्दन के उस पार रहने वाले उन दोनों अमोरी राजाओं के साथ क्या किया है। यह सुनकर हमारे नेताओं और हमारे देश के सब निवासियों ने हमसे कहा, रास्ते के लिए रसद तैयार कर उनसे मिलने जाओ और उनसे कहो कि हम आप लोगों के दास हैं, आप लोग हमारे साथ संधि कर लें। ये है हमारी रोटियाँ, जब हम अपने रास्ते के लिए अपने घरों से इन्हें लेकर आपसे मिलने निकले थे, तब ये गर्म थी, और अब देखिए ये कितनी सूखी और फुफकदार हो गई है।
ये हैं हमारी अंगूरी के मशकें, जब हमने इन्हें भरा था तब ये नहीं थी, और अब देखिए ये फट गई हैं, और ये हैं हमारे जूते और वस्त्र जो लंबा मार्ग तय करने के कारण एकदम जर्जर हो गया है। इस पर लोगों ने उसके रसद की रोटियाँ चखी और प्रभु से पूछे बिना ही येशुआ ने उनसे संधि कर ली। समझौता हुआ कि उन्हें जीवित रहने दिया जाए। समुदाय के नेताओं ने इस बात को शपथ खाकर स्वीकार किया। उनके साथ की गई संधि के तीन दिन बाद इजरायलियों को मालूम हुआ कि वे उनके पड़ोसी हैं, बिल्कुल पास के रहने वाले। इस पर इजरायली प्रस्थान कर तीसरे दिन उनके नगरों में पहुँचे। गिबोन, कफीरा, बेरोत और किरियात याओरीम उनके नगर थे। परंतु इजरायलियों ने उन पर इसलिए आक्रमण नहीं किया कि समुदाय के नेताओं ने प्रभु इज़राइल के ईश्वर के नाम की शपथ खाई थी। सारा समुदाय नेताओं के विरुद्ध बुनबुनाने लगा। इस पर सब नेताओं ने उत्तर दिया, हमने प्रभु इज़राइल के ईश्वर के नाम पर उन्हें शपथ पूर्वक वचन दिया है, इसलिए हम उन पर आक्रमण नहीं कर सकते। अब हम उनके साथ ऐसा व्यवहार करें, हम उन्हें जीवित रहने दें, कहीं ऐसा न हो कि अपनी शपथ भंग करने के कारण हमें दंड दिया जाए। नेताओं ने उनसे कहा, उन्हें जीवित रहने दो, वे सारे समुदाय के लिए लकड़ी काटें और पानी भरें। समुदाय ने नेताओं की बात मान ली। येशुआ ने उन्हें बुलाकर उनसे कहा, तुमने हमें यह कहकर धोखा क्यों दिया कि तुम हमसे बहुत दूर के निवासी हो, जबकि तुम हमारे पास के ही रहने वाले हो? इसलिए तुमको अभिशाप है, तुम सदा दास के रूप में मेरे प्रभु के घर में लकड़ी काटने और पानी भरने का काम करोगे। उन्होंने येशुआ को उत्तर दिया, हम आपके दासों को ठीक ठीक बताया गया था कि प्रभु आपके ईश्वर ने अपने सेवक मूसा से कहा कि वह आप लोगों को यह सारा देश दे देगा और वह आपके कारण इस देश के सब निवासियों का विनाश करेगा। इसलिए हमने आप लोगों के डर से अपने प्राणों की रक्षा के लिए ऐसा किया। देखिए, हम अब आपके हाथों में ही हैं। आप जैसा ठीक और उचित समझे हमारे साथ वैसा ही करें। यीशु ने उन्हें इज़राइलियों के हाथों से बचाया, जिससे वे उन्हें मार ना डालें। उसी दिन यीशु ने उन्हें समुदाय और प्रभु की वेदी की सेवा में उस उपस्थित पर लकड़ी काटने और पानी भरने के लिए नियुक्त किया, जिससे प्रभु चुनने वाला था। वे आज तक यही काम करते हैं।
अध्याय दस। यरूशलेम के राजा अदोनी सेदेक ने ने सुना कि यीशुआ ने ऐ को अधिकृत कर उसका पूर्ण विनाश कर दिया है। उसने जैसा व्यवहार यरीहो और उसके राजा के साथ किया था, वैसा ही ऐ और उसके राजा के साथ भी किया है। उसने यह भी सुना कि गिबोन के निवासियों ने इज़राइलियों के साथ संधि कर ली है और अब वे उनके साथ रहते हैं। यह सुनकर वह बड़ा भयभीत हुआ, क्योंकि गिबोन राजधानी के समान एक बड़ा नगर था। वह ऐ से भी बड़ा था और उसके सब पुरुष वीर योद्धा थे। इसलिए यरूशलेम के राजा अदोनी-सेदेक ने हेब्रोन के राजा होहाम, यर्मूत के राजा फिराम, लकीश के राजा यफिया और एग्लोन के राजा दबीर के पास यह संदेश भेजा कि आप मेरी सहायता के लिए आएं, जिससे हम गिबोन को पराजित करें, क्योंकि उसने यीशुआ और इज़राइलियों के साथ संधि कर ली है। इसलिए ये पांच अमोरी राजा अर्थात यरूशलेम का राजा, हिब्रोन का राजा, यर्मूत का राजा, लकीश का राजा और एग्लोन का राजा मिलकर अपनी सेनाओं के साथ आए और उन्होंने गिबोन को घेर कर उस पर आक्रमण कर दिया। तब गिबोन के निवासियों ने गिलगाल के पास पड़ाव डाले यीशुआ को यह संदेश भेजा, आप अपने दासों का त्याग ना करें, आप हमारी रक्षा और सहायता के लिए जल्द ही हमारे पास आएं, क्योंकि पहाड़ी प्रांत में रहने वाले सब अमोरी राजा हमारे विरुद्ध एकत्र हो गए हैं। तब यीशुआ ने गिलगाल से अपने समस्त सेना और सबसे वीर योद्धाओं के साथ प्रस्थान किया। प्रभु ने यीशुआ से कहा, उनसे नहीं डरो, मैं उन्हें तुम्हारे हाथ दे दूंगा, उनमें कोई भी तुम्हारे सामने नहीं टिक पाएगा। यीशुआ उन लोगों पर अचानक टूट पड़ा, क्योंकि उसने गिलगाल से सारी रात यात्रा की थी। प्रभु ने उन्हें इज़राइलियों के सामने से भगा दिया। इज़राइलियों ने गिबोन के पास बुरी तरह पराजित किया। इज़राइलियों ने बेत हेरोन के पहाड़ी मार्ग पर अजेका और मकेदा तक उनका पीछा किया। जब वे इज़राइलियों के सामने से भागते हुए बेत होरोन की ओर उतर रहे थे, तब प्रभु ने अजेका तक उन पर आकाश से ओले के बड़े बड़े पत्थरों की वर्षा की। ओलों की वर्षा से मरे हुए लोगों की संख्या इज़राइलियों की तलवार से मारे गए लोगों से अधिक थी। जिस दिन प्रभु ने अमोरियों को इज़राइलियों के हवाले कर दिया, उस दिन यीशुआ ने इज़राइलियों के सामने ही प्रभु से यह कहा, सूर्य तुम गिबोन के ऊपर ठहरो, चंद्रमा तुम अय्यालोन की घाटी पर। जब तक राष्ट्र ने अपने शत्रुओं से बदला नहीं लिया, तब तक सूर्य ठहरा और चंद्रमा रुका रहा, जैसा कि यशर के ग्रंथ में लिखा है। सूर्य आकाश के मध्य में ठहर गया और लगभग एक पूरे दिन तक अस्त नहीं हुआ।
ना तो पहले और ना कभी बाद में ऐसा दिन आया जब प्रभु ने मनुष्य की प्रार्थना इस प्रकार सुनी हो। निश्चय ही प्रभु इज़राइल के लिए युद्ध कर रहा था। इसके बाद यीशुआ सब इज़राइलियों के साथ शिविर में लौट आया। पांचों राजा भागकर मकेदा की गुफा में छिप गए थे। यीशुआ को यह सूचना मिली कि पांचों राजा मकेदा के पास की गुफा में छिपे हैं। यीशुआ ने कहा, उस गुफा के मुंह पर बड़े बड़े पत्थर लगा दो और आदमियों को बुलाकर उन पर पहरा बैठाओ, लेकिन तुम लोग मत रुको। अपने शत्रुओं का पीछा करो, पिछड़ने वालों को मार डालो और शेष योद्धाओं को उनके अपने नगर में पहुंचने नहीं दो। प्रभु तुम्हारे ईश्वर ने उन्हें तुम्हारे हाथ दे दिया है। यीशुआ और इज़राइलियों ने उनको बुरी तरह हराया, किंतु कुछ योद्धा भागकर अपने किलाबंद नगरों में पहुंच गए। इज़राइल की समस्त सेना मकेदा के शिविर में यीशुआ के पास सुरक्षित लौट आई। इसके बाद किसी को इज़राइलियों के विरुद्ध कुछ कहने का साहस नहीं हुआ। तब यीशुआ ने कहा, गुफा का मुंह खोलकर उन पांचों राजाओं को उससे निकाल कर मेरे पास ले आओ। उन्होंने ऐसा ही किया। ये पांचों राजा गुफा से निकाल कर लाए गए। यरूशलेम का राजा, हेब्रोन का राजा, यर्मूत का राजा, लकीश का राजा और एग्लोन का राजा। जब ये राजा यीशुआ के पास लाए गए, तब यीशुआ ने सब इज़राइलियों को बुलाकर अपने साथ आए हुए सेनापतियों से कहा, पास आकर इन राजाओं के गर्दन पर अपने पैर रख दो। इस पर उन्होंने पास आकर अपने अपने पैर उनकी गर्दन पर रख दिए। इसके बाद यीशुआ ने उनसे कहा, ना डरो और ना घबराओ, दृढ़ बने रहो और ढारस रखो, क्योंकि ऐसा ही व्यवहार प्रभु तुम्हारे सब शत्रुओं से करता रहेगा जिसके साथ तुम्हें लड़ना होगा। इसके बाद यीशुआ ने उन्हें मरवा दिया और पांच वृक्षों पर लटका दिया। वे शाम तक वृक्षों पर लटके रहे। वे सूर्यास्त के समय यीशुआ की आज्ञा से वृक्षों पर से उतारे गए और उस गुफा में फेंक दिए गए जिसमें वे छिपे थे। गुफा के मुंह पर बड़े बड़े पत्थर रख दिए गए। वे आज तक वहां विद्यमान हैं। उसी दिन यीशुआ ने मकेदा को अपने अधिकार में कर लिया। उसने नगर और उसके राजा को तलवार के घाट उतारा। उसने सबका संहार किया और एक को भी नहीं छोड़ा। उसने यरीहो के राजा के साथ जैसा किया था, मकेदा के राजा के साथ वैसा ही किया। इसके बाद यीशुआ सारे इज़राइल को साथ लेकर मकेदा से लिब्ना की ओर बढ़ा और लिब्ना पर आक्रमण किया। प्रभु ने उसके राजा सहित उसे भी इज़राइलियों के हाथ दे दिया।
उसने उसे और उसमें रहने वाले सब प्राणियों को तलवार के घाट उतारा। उसमें एक को भी नहीं छोड़ा। जैसा उसने यरीहो के राजा के साथ किया था, वैसा उसने उसके राजा के साथ भी किया। इसके बाद यीशुआ सारे इज़राइल के साथ लिब्ना से चलकर लकीश की ओर बढ़ा। उसने उसे घेरा और उस पर आक्रमण किया। प्रभु ने लकीश को इज़राइलियों के हाथ दे दिया। यीशुआ ने दूसरे दिन उस पर अपना अधिकार कर लिया तथा उसमें रहने वाले सब प्राणियों को उसी प्रकार तलवार के घाट उतारा जैसा उसने लिब्ना के साथ किया था। इसी समय गेजेर का राजा होराम लकीश की सहायता करने आ पहुंचा, परंतु यीशुआ ने उसे भी उसके लोगों सहित इस तरह पराजित किया कि कोई जीवित नहीं रहा। तब यीशुआ तथा सारा इज़राइल लकीश से एग्लोन की ओर आगे बढ़ा। उन्होंने उसे घेरा और उस पर आक्रमण किया। उन्होंने उसी दिन उसे अधिकार में किया। उसने नगर और उसके सब प्राणियों को तलवार के घाट उतारा, जैसा उसने लकीश के साथ किया था। इसके बाद यीशुआ और उसके साथ सारे इज़राइलियों ने एग्लोन से हेब्रोन की ओर बढ़कर उस पर आक्रमण किया। उन्होंने उसे अधिकार में कर लिया और उसके राजा, उसके सब गांवों और उसके सब प्राणियों को तलवार के घाट उतारा। उसने एक को भी जीवित नहीं छोड़ा। उन्होंने उसका और उसके सब निवासियों का संहार किया, जैसा उसने एग्लोन में किया था। फिर यीशुआ और उसके साथ के सब इज़राइली लोग दबीर की ओर मुड़े और उन्होंने इस आक्रमण किया। उन्होंने उसके राजा और उसके सब गांवों को अधिकार में किया और उन्हें तलवार के घाट उतारा। उन्होंने उसके सब निवासियों का संहार किया। यीशुआ ने एक को भी जीवित नहीं छोड़ा, जैसा उसने हेब्रोन तथा लिब्ना और उसके राजा के साथ किया था, वैसा उसने दबीर और उसके राजा के साथ भी किया। इस प्रकार यीशुआ ने पूरा देश अधिकार में कर लिया, पहाड़ी प्रदेश, नेगेब, निचला प्रदेश और पहाड़ के ढलाने। उसने सब राजाओं का वध किया, उसने एक को भी जीवित नहीं छोड़ा। इज़राइल के प्रभु ईश्वर ने जैसी आज्ञा दी थी, उसने वैसा ही सब प्राणियों का संहार किया। यीशुआ ने कादेश बर्नेया से गाजा तक और गोशोन से गिबओन तक समस्त देश को पराजित किया। यीशुआ ने एक ही अभियान में उन सब राजाओं और उनके देशों को अधिकार में किया, क्योंकि प्रभु इज़राइल का ईश्वर इज़राइलियों की ओर से युद्ध करता था। इसके बाद यीशुआ सब इज़राइलियों के साथ गिलगाल के शिविर लौट आया।
स्तोत्र ग्रंथ अध्याय 108। ईश्वर मेरा हृदय प्रस्तुत है, मैं सारे हृदय से गाते बजाते हुए भजन सुनाऊंगा। सारंगी और बीणा जागो, मैं प्रभात को जगाऊंगा। प्रभु, मैं राष्ट्र के बीच तुझे धन्य कहूंगा। मैं देश विदेश में तेरा स्तुतिगान करूंगा, क्योंकि आकाश के सदृश ऊंची है तेरी सत्य प्रतिज्ञता, तारामंडल के सदृश ऊंचा है तेरा सत्य। ईश्वर, आकाश के ऊपर अपने को प्रदर्शित कर, समस्त पृथ्वी पर तेरी महिमा प्रकट हो। तू अपने दाहिने हाथ से हमें बचा, हमको उत्तर दे, जिससे तेरे कृपा पात्रों का उद्धार हो। ईश्वर ने अपने मंदिर में यह कहा, मैं सहर्ष सिखेम का विभाजन करूंगा और सुकोत की घाटी नाप कर बांट दूंगा। गिलाद प्रदेश मेरा है, मनश्शे प्रदेश मेरा है, एफ्राइम मेरे सिर का टोप है, यूदा मेरा राज्यदंड है, मोआब मेरी चिलमची है। मैं एदोम पर अपनी चप्पल रखता हूँ, मैं फिलिस्तिया को युद्ध के लिए ललकारता हूँ। कौन मुझे किलाबंद नगर में पहुँचाएगा? कौन मुझे एदोम तक ले जाएगा? वही ईश्वर जिसने हमें त्यागा है, वही ईश्वर जो जब हमारी सेनाओं का साथ नहीं देता। शत्रु के विरुद्ध हमारी सहायता कर, क्योंकि मनुष्य की सहायता व्यर्थ है। ईश्वर के साथ हम शूरवीरों की तरह लड़ेंगे, वही हमारे शत्रुओं को रौंदेगा। थेसलोनिकियों के नाम संत पौलुस का दूसरा पत्र, अध्याय 2। मसीह का पुनरागमन। भाइयों, हमारे प्रभु ईसा मसीह के पुनरागमन और उनके सामने हम लोगों के एकत्र होने के विषय में हमारा एक निवेदन यह है। किसी भविष्यवाणी, वक्तव्य अथवा पुत्र से जो मेरे कहे जाते हैं, आप लोग आसानी से यह समझकर ना उत्तेजित हों या घबराएं कि प्रभु का दिन आ चुका है। कोई आप लोगों को किसी भी तरह न बहकाएं। वह दिन तब तक नहीं आ सकता जब तक पहले महान धर्म त्याग ना हो जाए और वह पापी मनुष्य विनाश का वह पुत्र प्रकट ना हो।
जो अपने घमंड में उन सब का विरोध करता और उनसे अपने को बड़ा मानता है, जो देवता कहलाते या पूज्य समझे जाते हैं, यहाँ तक कि वह ईश्वर के मंदिर में विराजमान होकर स्वयं ईश्वर होने का दावा करता है। क्या आप लोगों को याद नहीं है कि आपके बीच रहते समय मैं आपको ये सब बातें समझाया करता था? आप जानते हैं कि कौन सी शक्ति उसका अवरोध करती है जिससे वह अपने समय से पहले प्रकट ना हो। अधर्म की रहस्यमय शक्ति अभी क्रियाशील है, किंतु वह तब तक गुप्त रहेगी जब तक उसका अवरोध करने वाला ना हटे। तब विधर्मी प्रकट होगा और प्रभु ईसा अपने मुख से निश्वास से उसका वध करेंगे और अपने आगमन के प्रताप से उसका सर्वनाश करेंगे। वह विधर्मी शैतान से प्रेरित होकर आएगा। जिन लोगों का सर्वनाश निश्चित है, वह उन्हें हर प्रकार के शक्तिशाली चिन्ह और कपटपूर्ण चमत्कार दिखाएगा और पाप करने के लिए हर प्रकार का प्रलोभन देगा, क्योंकि उन्होंने सत्य को स्वीकार नहीं किया जो उन्हें बचाने में समर्थ था। यही कारण है कि ईश्वर उनमें भ्रांति का मनोभाव उत्पन्न करता है, जिससे वे झूठ पर विश्वास करें और वे सब दंडित किए जाएं जिन्होंने सत्य पर विश्वास नहीं किया और अधर्म का पक्ष लिया है। विश्वास में दृढ़ बने रहें। भाइयों, हमें प्रभु को आप लोगों के विषय में निरंतर धन्यवाद देना चाहिए। प्रभु आपको प्यार करते हैं। ईश्वर ने प्रारंभ से ही आपको चुना, जिससे आप पवित्र करने वाले आत्मा और सत्य में अपने विश्वास द्वारा मुक्ति प्राप्त करें। उसने हमारे सुसमाचार द्वारा आपको बुलाया, जिससे आप हमारे प्रभु ईसा मसीह की महिमा के भागी बने। इसलिए भाइयों, आप ढारस रखें और उस शिक्षा में दृढ़ बने रहें जो आपको हमसे मौखिक रूप से या पत्र द्वारा मिली है। हमारे प्रभु ईसा मसीह स्वयं तथा ईश्वर हमारा पिता, जिसने हमें इतना प्यार किया और हमें चिरस्थायी सांत्वना तथा उज्जवल आशा का वरदान दिया है, आप लोगों को सांत्वना देते रहें तथा हर प्रकार के भले काम और बात में सुदृढ़ बनाए रखें।